हलो एवरिवन वेल्कम बाक टू माई चैनल एस्पिरेंस यूपिया सी आएस तो मैं आज आपको 22 अप्रेल 2022 के दा हिंदू के शॉर्ट नोट में क्या क्या लिखना है वो बताने वाली हो तो चलिए देखते हैं फ़र्ज जो यह है केरला नीदरलांड से रिलेटर इसमें क्या लिखना है इसमें आपको यह लिखना है केरला नीदरलांड ने MOU किया है यानि की मेमरेंडम ऑफ अंडरस्टांडिंग ठीक है साइन किया है प्रोजेक्ट को लेके स्टेट हिस्ट्री के बारे में यह जो है यह कॉस्मोस माला बैरिकस डील है ठीक है और 18th century document पे बेज जिसमें केरला के हिस्ट्री से रिलेटर है ठीक है उसमें क्या है कि इसका एम है शेडिंग फर्दर लाइट कि इस पे लाइट डालेगा हिस्ट्री ओफ केरला जो 18th century Dutch document में में इसके अकॉर्डिंग ठीक है यह इतना लिखना है आपको आगे देखते हैं और क्या में इनिमल कॉन्फिक्ट को लेके जो पैनल ने बोला है उसमें है expert body की जर्रत है यानि कि expert body needed on man-animal conflict यानि कि expert body की जर्रत है man-animal के जो conflict है इसको सलजाने के लिए ऐसा recommend किया है पैनल ने और यह कि standing committee जो है science पे उन्होंने कहा है issue needs legislative backing यानि कि legislative backing की जर्रत है legislative support की जर्रत है इस issue पे जो man-animal conflict को लेके है आगे देखते हैं और क्या पढ़ना है निदी आयोग target EV push के बारे में बैटरी swapping को लेके उसमें आपको यह लिख लेना है निदी आयोग ने target किया है electric vehicle जो push है इसको लेके battery swapping policy को लेके क्या बुला है यह draft plan है इसमें aim किया जाएगा जो electric two or three wheeler है उनको लेके इसमें बात की गई है ठीक है कि यह large scale adoption of EVs होगा ठीक है इसके बाद coal import को लेके बात है तो उसमें क्या लिखना है इसमें लिखना है कि three key states say to plan coal import to plug shortage इसमें जो तीन की state है उन्होंने प्लान किया coal import को के plug shortage को दूर करने के लिए उसमें कौन-कौन से state है महरास्ट्रा है गुजराद अन्तबिलनाडू तीनों ने पहल करी है तो आज के short note में जादा नहीं था बस इतना ही था तो आपको short note कानल इससे अच्छा लगता हो तो please like करिए चैनल को जदा जदा शेयर करिएगा और subscribe करना मत भूलेगा मिलती हूँ आपको next video के साथ Thank you